नमस्कार, स्वागत है आपका शर्मा जी एजुकेशन में। I am Anugrah Sharma, MSc BEd from MJPRU Bareilly, co founder of Sharma ji education. ये मेरा अनअकैडमी पर लिंक है, अगर आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज खुलेगा जहां आप मेरे कोर्सेज देख सकते हैं और मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। हमारा जो चैनल है सब शर्मा जी एजुकेशन, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो CTET और STET की तैयारी करने वाले लोग हैं उनके लिए वीडियोस टाइम से मिलती रहती है। कोर्सेज उनके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है CTET और STET के लिए, उस पर आधारित हमारे पास इस चैनल पर लेसन मिलते रहेंगे। साथ ही साथ फिजिक्स और केमिस्ट्री से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उस उन टॉपिक्स के भी वीडियोस यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो शर्मा जी एजुकेशन को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को लाइक करते रहिए। यहाँ पर हम ये जो वीडियो है, इस वीडियो में हम आर्यभट्ट पर चर्चा करेंगे, जो कि भारतीय गणितज्ञ और प्रसिद्ध वैज्ञानिक के रूप में जाने जाते हैं। आर्यभट्ट का जन्म सात सौ छिहत्तर ईस्वी में कुसुमपुर और अस्मक नामक स्थान पर बताया जाता है। तो कुसुमपुर अथवा अस्मक इसलिए क्योंकि कुछ विद्वान जो हैं वो कुसुमपुर बताते हैं और कुछ विद्वान महाराष्ट्र के अस्मक नामक स्थान को इनका जन्म स्थान बताते हैं। इनकी मृत्यु 550 ईस्वी में और इनके जो कार्य क्षेत्र हैं वो गणितज्ञ और खगोल शास्त्री के रूप में इन्हें जाना जाता है। प्रारंभिक जीवन की अगर हम बात करें तो आर्यभट्टीय ग्रंथ के अनुसार इनका जो जन्म स्थान है वो कुसुमपुर और जन्मकाल शक संवत तीन सौ अट्ठानवे या फिर चार सौ छिहत्तर ईस्वी लिखा है। इस जानकारी से उनके जीवन काल का जो समय है वो तो निर्विवादित है, परंतु इनका जो वास्तविक जन्म स्थान है इसके बारे में कुछ विवाद है। विद्वानों का मानना है कि आर्यभट्ट का जन्म महाराष्ट्र के अस्मक प्रदेश में हुआ था, लेकिन जो इनका कुसुमपुरा नामक स्थान है वहाँ ये उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए गए थे और इन्होंने वहाँ पर कुछ समय व्यतीत भी किया था। बौद्ध एवं हिंदू परंपराओं के साथ साथ सातवीं शताब्दी के जो भारतीय गणितज्ञ रहे, जिनका नाम था भास्कर, तो उन्होंने कुसुमपुरा की पहचान पाटलिपुत्र के रूप में की और ये पाटलिपुत्र वही है जहां पर नालंदा विश्वविद्यालय स्थापित था। संभव है कि जो आर्यभट्ट थे उन्हों वो नालंदा विश्वविद्यालय से जुड़े रहे हों और ऐसा भी संभव है कि गुप्त साम्राज्य के अंतिम दिनों में आर्यभट्ट वहां रहा करते थे। और गुप्त काल वही काल है जिसे हम भारत का जो स्वर्णिम काल जिसे हम कहते हैं। तो आर्यभट्ट जो है वो कहीं ना कहीं नालंदा विश्वविद्यालय से हो सकता है जुड़े रहा, जुड़े रहा, जुड़े रहे हों, तो ऐसा कुछ विद्वान मानते हैं। कार्यों की अगर हम बात करें तो आर्यभट्ट के कार्यों की जानकारी उनके द्वारा जो रचित ग्रंथ हैं उनसे मिल जाती है हमें। इनके जो आर्यभट्टीय ग्रंथ है, दसगीतिका है, तंत्र और आर्यभट्ट सिद्धांत जैसे ग्रंथ हैं, इसके अनुसार उनके कार्यों की जानकारी मिल जाती है। विद्वानों में आर्यभट्ट सिद्धांत के बारे में बहुत सारे मतभेद भी हैं। माना जाता है कि आर्यभट्ट सिद्धांत का जो सातवीं शताब्दी में है वह व्यापक उपयोग हुआ करता था। संप्रति में इस ग्रंथ के केवल चौंतीस श्लोक ही उपलब्ध हैं। अब इतना उपयोगी जो ग्रंथ था वो लुप्त कैसे हो गया, इसके बारे में कोई भी विद्वान के पास, किसी भी विद्वान के पास कोई निश्चित जानकारी नहीं है।
आर्यभट्टीय ग्रंथ के बात अगर हम करें तो उस ग्रंथ में क्या क्या चीज़ें हैं, तो आर्यभट्ट आर्यभट्टीय उनके द्वारा आर्यभट्ट के द्वारा किए गए कार्यों का प्रत्यक्ष विवरण प्रदान करता है। ऐसा माना जाता है कि आर्यभट्ट ने स्वयं इसे ये नाम नहीं दिया होगा, बल्कि जो बाद में टिप्पणीकार या फिर जो उनके शिष्य भास्कर प्रथम थे उन, उन्होंने इसका उल्लेख किया था। उन्होंने तो आर्यभट्टीय जो ग्रंथ है उसके बारे में आर्य सत अष्ट उल्लेखित किया है और सत अष्ट मतलब 108 और 108 ही आर्यभट्ट का जो आर्यभट्टीय ग्रंथ है उसमें छंदों की संख्या है। ये जो आर्यभट्टीय ग्रंथ है इसमें वर्गमूल, घनमूल, समांतर श्रेणी तथा विभिन्न प्रकार के समीकरणों का वर्णन मिलता है। वास्तविकता में जो ग्रंथ है ये, इस ग्रंथ में गणित और खगोल विज्ञान के बारे में बहुत सारी व्यापक जानकारी मिलती है। अर्थात ये जो ग्रंथ है वो गणित और खगोल विज्ञान का एक संग्रह है। तो आर्यभट्ट के गणितीय भाग में हम देखते हैं अंकगणित, बीजगणित, सरल त्रिकोणमिति, गोलीय त्रिकोणमिति और साथ ही साथ द्विघात समीकरण और साइन की जो टेबल है जिसे हम जिया टेबल, जिया तालिका बोलते हैं, तो उसकी भी जो वर्णन है वो देखने को यहाँ पर मिलता है आर्यभट्टीय ग्रंथ में। आर्यभट्टीय में कुल 108 छंद बताए गए हैं और 13 परिचयात्मक हैं अतिरिक्त से, जो कि चार भागों में विभक्त हैं। ये चार भाग कौन कौन से हैं? पहला है गीतिक पाद, दूसरा है गणित पाद, तीसरा है कालक्रिया पाद और चौथा है गोलपाद। तो इन चार अध्यायों में 108 छंद और 13 परिचयात्मक देखने को मिलते हैं। आर्यभट्ट के योगदान की अगर हम बात करें तो आर्यभट्ट का भारत और विश्व के गणित और ज्योतिष सिद्धांत पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा है। भारतीय गणितज्ञों में सबसे महत्वपूर्ण स्थान रखने वाले आर्यभट्ट ने 120 आर्य छंदों में ज्योतिष शास्त्र के सिद्धांत और उससे संबंधित गणित को सूत्र रूप में अपने प्रसिद्ध ग्रंथ आर्यभट्ट में प्रस्तुत किया। मतलब यहाँ पर जो आर्यभट्ट का जो ग्रंथ है आर्यभट्टीय, उसमें 120 आर्य छंदों में ज्योतिष शास्त्र के सिद्धांत को उन्होंने गणित सूत्रों के रूप में प्रस्तुत किया है। अब गणित क्षेत्र में महान आर्किमिडीज जो थे उन्होंने पाई का मान दिया था। अब आर्यभट्ट ने आर्य आर्किमिडीज का जो दिया गया पाई का मान था उससे भी सटीक रूप में पाई का मान दिया और साथ ही साथ खगोल विज्ञान के क्षेत्र में पहली बार यह भी बताया कि पृथ्वी अप, स्वयं अपनी धुरी पर घूमती है। इनका जो आर्यभट्टीय ग्रंथ है वहां पर स्थान मूल्य अंक प्रणाली में शून्य के का जो कोई प्रतीक चिन्ह है उस पर तो कोई चर्चा नहीं की गई, किंतु विद्वानों का ऐसा मानना है कि रिक्त स्थान के साथ 10 की घात के लिए एक स्थान धारक के रूप में शून्य का ज्ञान आर्यभट्ट के स्थान मूल अंक प्रणाली में निहित था। तो विद्वान ऐसा मानते हैं कि स्थान मूल्य अंक प्रणाली जो आर्यभट्ट की है उसमें शून्य का वर्णन देखने को मिलता है, किंतु उसका जो प्रतीक चिन्ह है उसमें कोई भी आर्यभट्ट ने उल्लेखित उल्लेख नहीं किया है।
आश्चर्य कर देने वाली बात तो यह है कि आर्यभट्ट ने डेढ़ हजार साल पहले ही ज्योतिष शास्त्र की खोज कर दी थी। जैसा कि हम इसमें देख चुके हैं कि कॉपरनिकस द्वारा जो प्रतिपादित सिद्धांत है उसकी खोज आर्यभट्ट कई हजार वर्ष पहले भी कर चुके थे। गोलपाद जो इनका सिद्धांत था, एक अध्याय था, उस अध्याय में इन्होंने पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है ऐसा सर्वप्रथम वर्णन कर दिया था। इसी पर कॉपरनिकस ने बाद में एक अपना एक सिद्धांत प्रतिपादित किया। यहाँ पर आर्यभट्ट ने वृत्त की परिधि और व्यास के बीच संबंध बताया। उन्होंने कहा कि जो वृत्त की परिधि और व्यास है उसका जो अनुपात है वो बासठ हजार आठ सौ बत्तीस अनुपात बीस हजार आता है, जो दशमलव के चार स्थान तक शुद्ध है। आर्यभट्ट की गणना के अनुसार वृत्त की जो परिधि बताई गई है वो उनतालीस हजार नौ सौ अड़सठ दशमलव जीरो पाँच आठ दो किलोमीटर बताई गई है, जो कि वास्तविक मान चालीस हजार जीरो चालीस हजार पिचहत्तर दशमलव जीरो एक छः सात किलोमीटर से मात्र जीरो दशमलव दो प्रतिशत कम है। तो इतना परिशुद्ध मान इन्होंने बहुत ही पहले हजारों वर्ष पूर्व बता दिया था, जो कि कॉपरनिकस की गणना से कई वर्ष पूर्व था। तो इतना परिशुद्ध मान उन्होंने इतने पूर्व दे दिया था, ये बहुत ही आश्चर्यजनक बात है। इनका जो इनकी जो मृत्यु हुई थी वो चौहत्तर वर्ष की आयु में हुई थी, लगभग 550 ईस्वी में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, आर्यभट्ट की जीवनी आपको समझ में आ गई है, तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारा जो चैनल है शर्मा जी एजुकेशन, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको जो इम्पोर्टेंट वीडियोज़ हैं CTET और STET से रिलेटेड वो यहीं पर आपको मिलेंगी। धन्यवाद।